Amazon से कुछ लोग यहाँ पर कोई भी सामान मंगाते हैं और उसमें कोई भी कमी रहती है या ख़राबी रहती है तो उसे रिटर्न करना चाहते हैं या रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं, बट वह रिटर्न या रिप्लेसमेंट नहीं होता है क्योंकि उस प्रोडक्ट पर कोई भी रिटर्न या रिप्लेसमेंट का पॉलिसी नहीं रहता है, जिसकी वजह से उस प्रोडक्ट पर रिटर्न या रिप्लेसमेंट का ऑप्शन नहीं मिलता है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी सामान बाय करने से पहले आप कैसे चेक करेंगे वह सामान जो है रिटर्न होगा या नहीं, रिप्लेसमेंट होगा या नहीं। जैसे कि यहाँ पर मैं सर्च कर रहा हूँ सेट, यहाँ पर एक मैं सर्च कर रहा हूँ तो एक सेट मान लेते हैं यहाँ पर हम कोई भी सेट यहाँ पर हम बाय करना चाहते हैं। जैसे कि ये सेट हमने ओपन किया तो कोई भी प्रोडक्ट आप इस टाइप से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे शिप फ्रॉम सोल्ड बाय में यहाँ पर रिप्लेसमेंट का या रिटर्न का जो भी पॉलिसी रहेगा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, बट यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इधर जो आपको जो भी पॉलिसी इसका रहेगा इस प्रोडक्ट का देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर शो कर रहा है दस डे रिटर्न या एक्सचेंज, इसका मतलब है ये जो सेट आप मंगवा रहे हैं अगर इसमें कोई भी खराबी रहती है तो दस दिन के अंदर आप एक्सचेंज कर सकते हैं, मतलब इसे देकर कोई दूसरा वापस मंगवा सकते हैं। इसके अलावा मान लेते हैं सेट नहीं लेना है तो आप जो है रिटर्न कर सकते हैं या रिटर्न हो जाएगा और पैसा जो आपके अकाउंट में जो Amazon में ऐड रहेगा उसमें क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ पर इस टाइप से अगर दिया है रिटर्न और एक्सचेंज का, मतलब इस टाइप के जो प्रोडक्ट है वह रिटर्न भी हो जाएगा और दूसरा मंगाना चाहे तो दूसरा भी आप मंगवा सकते हैं, एक्सचेंज भी आप कर सकते हैं। तो अब जो है मैं यहाँ पर कोई दूसरा प्रोडक्ट सर्च करके यहाँ पर दिखाता हूँ। जैसे कि हमने यहाँ पर एक सर्च किया फेस वॉश, तो कोई भी फेस वॉश यहाँ पर हम ओपन करते हैं तो सिंपल सा ओपन करने के बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो जो भी यहाँ पर रिटर्न का या रिप्लेसमेंट का पॉलिसी रहेगा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर शो कर रहा है इसमें नॉट रिटर्नेबल, यानी कि यह प्रोडक्ट मंगवाते हैं तो एक बार आपके घर आ जाता है, डिलीवर हो जाता है, उसके बाद इसे आप रिप्लेसमेंट नहीं कर सकते हैं और ना ही रिटर्न कर सकते हैं। तो ये आपको ध्यान देना है, इस टाइप के जो प्रोडक्ट होते हैं यहाँ पर शो कर रहा है नॉट रिटर्नेबल, तो ये वापस नहीं होगा। इस टाइप के प्रोडक्ट पर कोई भी रिटर्न का या रिप्लेसमेंट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा बाय करने के बाद। अब जो मैं यहाँ पर कोई भी दूसरा यहाँ पर प्रोडक्ट सर्च करके दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर एक माइक हमने सर्च किया, तो ओपन करने के बाद यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे जैसे कि इसमें यहाँ पर शो कर रहा है सात डे रिप्लेसमेंट, मतलब कि ये प्रोडक्ट आप मंगवाते हैं तो सात दिन के अंदर अगर इस प्रोडक्ट में कोई भी खराबी रहती है तो आप रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। रिप्लेसमेंट का जो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, मतलब इसे बदलकर कोई दूसरा जो है प्रोडक्ट आप ले सकते हैं। यही प्रोडक्ट जो है वापस होकर कोई दूसरा अगर उसमें कोई खराबी रहती है तो दूसरा आपको मिलेगा, रिप्लेसमेंट के लिए आप अप्लाई करेंगे। बट यहाँ पर रिटर्न करके पैसा वापस लेना चाहते हैं तो ये रिटर्न नहीं होगा, सिर्फ यहाँ पर रिप्लेसमेंट होगा। इस टाइप से जो है कोई भी प्रोडक्ट आप बाय करने से पहले देख सकते हैं। अगर यहाँ पर रिटर्न या जो है रिप्लेसमेंट का पॉलिसी दिया गया है, ऑप्शन दिया गया है, तो बाय करने के बाद भी आप रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी प्रोडक्ट पर यहाँ पर शो कर रहा है नॉट रिटर्नेबल, तो आपको ध्यान देना है रिटर्न भी नहीं होगा और रिप्लेसमेंट भी नहीं होगा। तो इस टाइप से आप Amazon पर कोई भी सामान बाय करने से पहले ही चेक कर सकते हो रिटर्न होगा या नहीं, एक्सचेंज होगा या नहीं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।